हेलो, आज हम बात करेंगे एक न्यू एल्गा Oedogonium के बारे में। ये जो Oedogonium है ये दो ग्रीक लेटर से मिलकर बना है, ऊडोस और गोनोस। ऊडो का मतलब होता है स्वेल्ड और गोनोस का मतलब होता है रिप्रोडक्टिव ऑर्गन। ठीक है, तो ये जो एल्गे एल्गा होते हैं इसका जो जब बॉडी स्ट्रक्चर देखेंगे तो उसका जो रिप्रोडक्टिव आर्गन होता है वो स्वेल्ड मतलब फूला हुआ होता है, इसलिए उसे Oedogonium का नाम दिया गया। अब हम Systematic पोजीशन देखेंगे तो उसका जो क्लास है वो क्लोरोफाइसी है, ऑर्डर है उडोगोनियल्स, फैमिली है उडोगोनियसी और जीनस है Oedogonium. एक वाइवा का क्वेश्चन बनता है कि किस कैरेक्टर की वजह से इसको class Chlorophyceae में रखा गया, तो इसका आंसर है कि class Chlorophyceae के जो एल्गा होते हैं वो ग्रीन कलर के होते हैं। ठीक है, और इसमें जो पिगमेंट होता है वो क्लोरोफिल ए और बी होता है। फूड मटेरियल जो होते हैं वो स्टार्च के फॉर्म में रहेंगे। ठीक है, और इसमें flagellated reproductive flagellated reproductive flagellated reproductive bodies होती हैं। ये जो कैरेक्टर है इन्हीं कैरेक्टर के बेस पे इसे class Chlorophyceae में रखा गया है। अब बात करते हैं अकरेंस की, तो ये जो Oedogonium होता है इसके 400 स्पीसीज ज्ञात हैं। ये फ्रेश वाटर फिलामेंटस एल्गा है, ये फ्रेश वाटर में पाए जाते हैं। It is usually present in permanent water body, ये परमानेंट वाटर बॉडी में प्रेजेंट रहता है, जैसे पॉन्ड हो गया, लेक्स हो गए, सेलो टैंक्स हो गए। जो Oedogonium का फिलामेंट होता है वो रॉक से, लॉग से, इन सबसे अटैच रहेगा वो, या फिर वो एपिफाइटिक होते हैं on the aquatic plant and other algae, मतलब कोई भी एल्गी हो या फिर जो एक्वेटिक प्लांट है उनसे भी अटैच रहेंगे, इसकी वजह से इसको एपिफाइटिक का नाम दिया गया। Some of the some species such as Oedogonium terrestris, Oedogonium randhawae and are terrestrial growing on moist soil. कुछ जैसे जो टेरेस्ट्रियल एल्गी होते हैं वो नमी युक्त भूमि पर भी ग्रो करते हैं। इंडिया में Oedogonium के 200 स्पीसीज ज्ञात हैं, जिनमें और ऑर्मिजेरम, Oedogonium कार्डिकम, एस्टर, ये सब जो हैं ये कॉमन इंडियन Oedogonium की स्पीसीज हैं। ये जो स्ट्रक्चर है ये Oedogonium का स्ट्रक्चर है।
ये पूरा स्ट्रक्चर यहाँ से यहाँ तक है। एक बार ही देख लीजिए, ये फिलामेंट के जैसे दिखाई दे रहा है और यहाँ पे देखिए कुछ उभरा हुआ पार्ट है जिसको इसका रिप्रोडक्टिव पार्ट कहेंगे, जो कि क्योंकि ये उभरा हुआ है इसलिए इसे Oedogonium का नाम दिया गया। हमारी नेक्स्ट हेडिंग है थैलस स्ट्रक्चर। तो जानेंगे कि Oedogonium का थैलस स्ट्रक्चर कैसा होता है। तो Oedogonium जो होता है वो मल्टी सेलुलर और फिलामेंटस एल्गा होता है। पहले ही बता दिया कि इसकी संरचना जो है वो फिलामेंट के जैसे होगी। Filament are unbranched and uniseriate, जो इनका फिलामेंट होता है उनमें कोई भी ब्रांचेस नहीं होंगे और जो जिस पैटर्न में वो अरेंज रहेंगे वो सेम मैनर में अरेंज रहेंगे उसके सेल्स, ठीक है। All cells are of filaments are cylindrical and alike. जो सेल्स होते हैं फिलामेंट के वो सिलेंड्रिकल रहेंगे, सिर्फ बेसल और एपिकल सेल को छोड़ के। बेसल सेल ये देखिए, ये फिलामेंट लाइक स्ट्रक्चर है एल्गा का यहाँ तक, और ये एपिकल सेल है और ये बेसल सेल है। बेसल सेल को होल्ड फास्ट कहते हैं, जो कि अटैचमेंट के लिए काम में आता है। एपिकल सेल डोम शेप्ड का होगा और इनमें क्लोरोफिल प्रेजेंट होगा जो कि फोटोसिंथेसिस के प्रोसेस में हेल्प करता है। उसके बाद की जो सेल्स होती हैं, बेसल सेल और एपिकल सेल को छोड़ के जितनी भी सेल्स होती हैं उसको इंटरकैलरी सेल कहेंगे, जो कि रेक्टेंगुलर होते हैं, सिलेंड्रिकल होते हैं और ग्रीन इन कलर होते हैं। कुछ सेल के ऊपर इस तरह की संरचना पाई जाएगी। ये जो संरचना होती है इसको कैप कहेंगे और जिस सेल के ऊपर पाई जाएगी उसे कैप सेल कहेंगे। नंबर ऑफ कैप्स, जैसे यहाँ पे एक दो एक दो इस टाइप से है, तो नंबर ऑफ कैप्स जो होते हैं वो हमें बताते हैं कि इसमें कितनी बार डिवीज़न हो चुका है। मतलब यहाँ पे दो है तो दो बार डिवीज़न हो चुका है, यहाँ पे अगर तीन हो जाते तो तीन बार डिवीज़न हो चुका है। ये नंबर ऑफ कैप्स बताते हैं कि डिवीज़न कितनी बार हुआ है। और सबसे इम्पॉर्टेंट बात, बात इसमें ये है कि रिप्रोडक्टिव बॉडीज़ का जो निर्माण होता है उन सेल में होता है जिनमें कैप सेल प्रेजेंट होते हैं। तो एक बारी फिर Oedogonium की संरचना को जान लेंगे। इसको एपिकल सेल कहेंगे, ये जो लेयर है इसको सेलवाल कहेंगे, ये अंदर का एक पार्ट है जिसे न्यूक्लियस कहेंगे, ये जो कैप लाइक प्रेजेंट है इसको कैप कहेंगे, और ये मिडल का पार्ट जो है इसको ऊगोनियम कहेंगे। इसमें जो ऑरेंज कलर का दिख रहा है वो एक न्यूक्लियस है, इनको सपोर्टिंग सेल कहेंगे। ये जो एक दो तीन चार इस टाइप से दिख रही है उसे चैन एंथ्रीडियम कहेंगे।
यहाँ पे जो छोटे छोटे संरचना प्रेजेंट है उसको पैरिनवाइट कहेंगे और इसे क्लोरोप्लास्ट कहेंगे। सबसे नीचे वाले पार्ट को होल्ड फास्ट कहेंगे और उसको अटैचमेंट डिस्क कहेंगे क्योंकि ये अटैचमेंट के लिए काम में आता है। हमारी जो नेक्स्ट हेडिंग है वो है cell structure. तो जो Oedogonium का सेल होता है वो तीन भागों में बटा होता है। आउटर सेल जो काइटिन का बना होता है, मिडल जो कि पैक्टिन का बना होता है और इनर सेल जो कि सेलुलोज का बना होता है। The centre of the cell is occupied by large vacuoles. जो सेल के सेंटर में एक लार्ज वैक्यूल्स पाया जाता है और इस लार्ज वैक्यूल और सेलुलोज लेयर के बीच में एक थिन लेयर होता है प्रोटोप्लास्ट का। द क्लोरोप्लास्ट इज रेटिकुलेटेड, जो इनका क्लोरोप्लास्ट होता है वो रेटिकुलेटेड टाइप का होता है, extending in the form of sheet, जो कि एक सीट के फॉर्म में प्रेजेंट होता है थ्रू आउट द प्रोटोप्लास्ट। जब रेटिकुलेटेड पैरिन जो जब रेटिकुलेटेड क्लोरोप्लास्ट बनता है तो उसी टाइम पैरिनवाइट का निर्माण होता है। Nucleus found in the middle layer, जो न्यूक्लियस होता है वो मिडल लेयर में पाया जाता है सेल के। The band form at the time of cell division, इस पे इस तरह के जो बैंड बने हैं ये सेल डिवीजन के टाइम में बनते हैं और उसे एपिकल कैप कहते हैं। And this cell with apical cap, जिस सेल में एपिकल कैप प्रेजेंट रहेंगे उसको कैप सेल कहा जाता है। ये cell structure है, ये कैप्स हैं जो बैंड्स बन रहे हैं उसके, और ये सेल वॉल है, ये क्लोरोप्लास्ट है, ये रेटिकुलेटेड, ये साइटोप्लाज्म है और ये रेटिकुलेटेड क्लोरोप्लास्ट है, पैरिनॉइड है और ये जो मिडल का में प्रेजेंट है उसको हम न्यूक्लियस कहेंगे। नेक्स्ट हम बात करेंगे Reproduction की। तो Oedogonium, यहाँ पे Reproduction, हम बात करेंगे Reproduction की। तो जो Oedogonium है उसमें वेजिटेटिव, एसेक्सुअल और सेक्सुअल Reproduction प्रेजेंट होता है। तो जो vegetative Reproduction होते हैं वो दो मेथड से बनते हैं, होते हैं बाय फ्रेगमेंटेशन और बाय एकाइनेट्स। फ्रैगमेंटेशन में क्या होगा कि Oedogonium का कोई भी पार्ट जो होगा किसी भी मैकेनिकल इंजरी की वजह से फ्रैगमेंट में ब्रेकडाउन हो जाएगा और प्रत्येक फ्रैगमेंट के पास कैपेबिलिटी होगी कि वो, वो एक न्यू फिलामेंट का निर्माण करे। वहीं बाय एकाइनेट्स इसमें क्या होगा कि these are thick walled reddish और ब्लूइश स्ट्रक्चर। ये क्या होते हैं कि थिक होते हैं, चाहे तो रेडिश या फिर ब्लूइश स्ट्रक्चर के कलर के होंगे।
Formed in the small chain during unfavourable condition. इसमें क्या होगा कि जब अनफेवरेबल कंडीशन आएगा तो एक स्मॉल चैन बन जाएगा। These spores germinate under favourable condition and form new filament. और इसके जो स्पोर्स होंगे जब फेवरेबल कंडीशन आएगा तो एक न्यू फिलामेंट का निर्माण करेंगे।
हमारी जो नेक्स्ट हेडिंग है वो है Asexual Reproduction in Oedogonium. तो Oedogonium में जो Asexual Reproduction होता है वो जूस्पोर्स के द्वारा होता है। एक सेल से एक ही जूस्पोर का निर्माण होता है। जूस्पोर का निर्माण उसी जूस्पोरेंजियम से होगा जिनमें apical cell, apical cap present होंगे। ये देखिए एपिकल कैप है, वो जिसमें प्रेजेंट होंगे उन्हीं के जूस्पोरेंजियम से जूस्पोर का निर्माण होगा। जब जूस्पोर का निर्माण होना स्टार्ट होता है तो साइटोप्लाज्म जो होते हैं वो कंस्ट्रिक्ट करने लगते हैं, धीरे धीरे सेल वॉल से इकट्ठा होने लगेंगे, कंस्ट्रिक्शन उनमें होगा और प्रोटोप्लास्ट के चारों तरफ ही इकट्ठा हो जाएंगे। जब जूस्पोर का निर्माण हो जाता है और जब उनमें मैच्योरिटी आने लगती है तो ये जो सेल वॉल होता है उसको स्प्लिट करते हैं। एपिकल कैप रीजन जहाँ होता है वहाँ से सेल वॉल को स्प्लिट करेंगे और यहाँ पे देखिए इमर्जिंग जूस्पोर लिखा हुआ है, तो मतलब जो जूस्पोर होंगे वो धीरे धीरे ऊपर के साइड आना स्टार्ट करेंगे। उसके बाद एक म्यूसिलेजिनस वेसाइकल का निर्माण हो जाएगा जूस्पोर के चारों तरफ, और ये जो म्यूसिलेजिनस जूस, म्यूसिलेजिनस वेसाइकल होंगे जब ये पानी के कांटेक्ट में आएंगे तो ये डिसॉल्व हो जाएंगे, और जैसे ही ये म्यूसिलेजिनस वेसाइकल पानी में डिसॉल्व हो जाएंगे जूस्पोर फ्रीली, ये जो जूस्पोर है वो पानी में स्विम करने लगेगा। ये जो जूस्पोर होते हैं वो यूनिन्यूक्लिएटेड होते हैं। इनमें बेसल एरिया पे छोटे-छोटे ग्रैन्यूल्स प्रेजेंट होते हैं जो जिस पर फ्लैजिला पाए जाते हैं, और एक ये रिंग के फॉर्म में प्रेजेंट होते हैं, इसलिए फ्लैजिला भी रिंग के फॉर्म में ही प्रेजेंट रहेंगे। और ये फ्लैजिला एक दूसरे से कनेक्टेड होते हैं फाइब्रस स्ट्रैंड के द्वारा। कुछ टाइम, कुछ घंटे पानी में स्विम करने के बाद इनके ये जो जूस्पोर होते हैं इनके फ्लैजिला डिसअपियर हो जाएंगे, और जब जूस्पोर में जर्मिनेशन होने लगेगा तो ये जब जूस्पोर जो है वो किसी सबस्ट्रेटम से अटैच हो जाएंगे। अटैच होने के बाद उनका जो बेसल रीजन रहेगा वो होल्ड फास्ट के जैसे कार्य करेगा और जो एपिकल रीजन रहेगा वो ग्रीन कलर का होता है और यही एपिकल रीजन डिवाइड होगा और डिवीज़न धीरे धीरे डिवीज़न करते हुए एक न्यू Oedogonium के फिलामेंट का निर्माण करेगा। तो ये था Oedogonium का एसेक्सुअल Reproduction. नेक्स्ट में हम बात करेंगे सेक्सुअल Reproduction के बारे में।